हेलो, नमस्कार दोस्तों, Vedant Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत पे अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, मैं रणजीत सिंह आपको भौतिक प्रदेश पढ़ ही रहे हैं और भौतिक प्रदेश की श्रृंखला में हम लास्ट क्लासों में देखा था हिमालय पर्वतीय प्रदेश, हिमालय पर्वतीय प्रदेश के बाद में हमने देखा था प्रायद्वीपीय भारत। अभी अपना चल रहा है प्रायद्वीपीय भारत। तो प्रायद्वीपीय भारत की अपने दो क्लासें पढ़ी है। पहली क्लास में पढ़ा है हमने प्रायद्वीपीय भारत में एक पठार पढ़ा था, उस पठार का नाम था मेघालय का पठार। दोस्तों, मेघालय के पठार में हमने तीन महत्वपूर्ण पहाड़ियाँ देखी थी, पश्चिम से पूरब की तरफ। पश्चिम से पूरब की तरफ हमने तीन पहाड़ियाँ देखी थी। एक पहाड़ी है गारो, दूसरी पहाड़ी है खासी और तीसरी है जयंतिया। दोस्तों, गारो खासी, गारो खासी और तीसरी पहाड़ी देखी हमने जयंतिया पहाड़ी। ये पहाड़ियाँ हमने देखी है मेघालय के पठार में। और मेघालय के पठार की सबसे ऊंची चोटी देखी दोस्तों हमने शिलोंग पर्वत चोटी। शिलोंग पर्वत चोटी की ऊंचाई कितनी है? उन्नीस सौ पैंसठ मीटर ऊंची है। आपसे पूछे पूरे मेघालय के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वही है, शिलोंग के पठार की चोटी है, वही है पूरे मेघालय की। हमने देखा गारो, खासी, जयंतिया। जयंतिया पहाड़ियों पे एक महत्वपूर्ण हल्दी का उत्पादन किया जाता है। उस हल्दी का नाम है लकाडोंग हल्दी, जो कि यहाँ की जनजा यहाँ की जनजातियाँ हैं गारो, खासी, जयंतिया, इस पहाड़ियों पर निवास करती है। उसी जनजातियों द्वारा इस खे इस हल्दी का उत्पादन किया जाता है। किस हल्दी का? लकाडोंग हल्दी। वो हमने पढ़ लिया। मेघालय के पठार के बाद में हमने पढ़ा है दोस्तों छोटा नागपुर का पठार। छोटे नागपुर के पठार का विस्तार कहाँ था? विशेष रूप से छोटे नागपुर के पठार का विस्तार झारखंड राज्य में है। विशेष रूप से छोटे नागपुर के पठार का विस्तार कहाँ है? झारखंड राज्य में। छोटे नागपुर के पठार की सबसे ऊंची चोटी देखी थी हमने, वो चोटी है पारसनाथ पर्वत चोटी। ठीक है, हमने पहाड़ियां देखी थी पालघाट, वो दालमा, पोरहाट और पारसनाथ, राजमहल की पहाड़ियों में। मैं चर्चा कर रहा हूं, देखो बोलने से पल्ले नहीं पड़ेगा आपके। मैं विश्वास करता हूं चित्रात्मक। देखो एक बात बता दूं आपको, जीवन में हमेशा याद रखना, भूगोल पढ़ो तो चित्रात्मक पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ो तो आपको डेट याद होनी चाहिए, और पॉलिटी पढ़ो तो आपको संविधान के अनुच्छेद याद होने चाहिए। बिल्कुल अनुच्छेद पहले पढ़ते हैं, आर्टिकल चौदह, आर्टिकल पंद्रह, जैसे अनुच्छेद सत्रह में क्या लिखा हुआ है, छुआछूत, उपाधियों का अंदर अठारह में। उसी प्रकार हिस्ट्री पढ़ते हो तो हिस्ट्री में आपको डेट याद होनी चाहिए, और भूगोल पढ़ते हो तो आपको चित्र दिमाग में होने चाहिए। तो भूगोल में विशेष रूप से ध्यान देने योग्य बातें हैं, पहले चित्र देखो, लोकेशन समझो, उसके बाद उसकी डिटेल पढ़ो। ठीक है दोस्तों, तो हमने मेघालय का पठार पढ़ लिया। और देखो दोस्तों, हमने ये देखो यहाँ पे है।
इसे ये है प्रायद्वीपीय भारत। ये क्या है? ये है प्रायद्वीपीय भारत। ये प्रायद्वीपीय भारत था और यहाँ पे एक पठार था, उसका नाम था मेघालय का पठार। क्या था भाई? मेघालय का पठार। ये हमने पढ़ लिया, ये हमने पढ़ लिया। इसके बाद यहाँ पे पढ़ा हमने छोटा नागपुर का पठार। क्या पढ़ा दोस्तों? छोटा नागपुर का पठार, ये हमने पढ़ लिया। ठीक है, इसके बाद हमने पढ़ा दोस्तों छोटा नागपुर का पठार ही पढ़ा है। अब हमें पढ़ना है <clears throat> दक्कन का पठार। क्या पढ़ना दोस्तों? दक्कन का पठार यहाँ पे है। ये कौन सा है? दक्कन का पठार। दक्कन का पठार। दोस्तों हमने मेघालय का पठार पढ़ लिया, उसके बाद छोटा नागपुर का पठार पढ़ा, अब हम पढ़ रहे हैं दक्कन का पठार। तो प्यारे प्यारे विद्वानों, आप सब हेडिंग लगाओ दक्कन का पठार। और पहले मैं दक्कन के पठार का पूरा डिटेल से चित्र बनाऊंगा। इसमें कौन सी नदी कहाँ है, कौन सी पर्वत चोटी कहाँ है, इसमें किस किस मिट्टी का ज़्यादा विस्तार है, और दक्कन के पठार का विस्तार कितने राज्यों में है, दक्कन के पठार का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है, यहाँ पे क्या क्या कौन कौन सी नदी का उद्गम होता है, सब वगैरह वगैरह हम देखेंगे। तो सबसे पहले आप हेडिंग लगाओ दोस्तों, दक्कन का पठार। कौन सा पठार दोस्तों? दक्कन का पठार। दक्कन का पठार। दोस्तों दक्कन का पठार विशेषतः कहाँ है, इसका चित्र बनाते हैं। सबसे पहले चित्र मैं बना दूं, यही बना दूं, चलो। देखो जैसे ध्यान से देखना मित्रों, ये बना रहा हूं मैं दक्कन का पठार, है ना भाई। आप सबको पता है, इस चित्र में देखो दक्कन का पठार प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ा पठार है। क्या कहा? दक्कन का पठार प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ा और विस्तृत पठार है, इससे बड़ा कोई पठार नहीं है। मेघालय का पठार भी छोटा सा पठार है और छोटा नागपुर का पठार भी बड़ा था, जिसे खनिजों का अजायब घर कहते हैं, हमने डिटेल से चित्र पढ़ा है। और इससे ही बड़ा है दक्कन का पठार। मतलब पूरे प्रायद्वीपीय भारत में ऑल ओवर देखा जाए तो सबसे बड़ा पठार कौन सा है दोस्त? दक्कन का पठार है। ठीक है, तो दक्कन के पठार का चित्र हम यहाँ बनाते हैं। दक्कन के पठार में सबसे ऊपर है अजंता की पहाड़ियां। कौन सी पहाड़ियां? अजंता की पहाड़ियां।
यहाँ पे है दोस्तों मित्रों अजंता, अजंता की पहाड़ियां, अजंता की पहाड़ियां। मित्रों इसके बाद में है सतमाला की पहाड़ियां, अजंता, सतमाला, बालाघाट और हरिश्चंद्र। ये बालाघाट और ये हरिश्चंद्र, ये है सतमाला की पहाड़ियां, सतमाला की पहाड़ियां, ये सतमाला की पहाड़ियां इसे बोलते हैं बालाघाट, बालाघाट की पहाड़ियां इसे बोलते हैं बालाघाट की पहाड़ियां। और सबसे नीचे है हरिश्चंद्र की पहाड़ियां। कौन सी पहाड़ियां? हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र की पहाड़ियां। आपको पता होना चाहिए अजंता, सतमाला, बालाघाट, हरिश्चंद्र, ये कौन सा पठार है दोस्तों? ये पठार है दक्कन का पठार। तो दक्कन के पठार में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची पर्वत चोटी है कलसुबाई। कलसुबाई की ऊंचाई है 1646 मीटर। कितनी है भाई? 1646 मीटर। तो 1646 मीटर कौन सी पर्वत में है वो देख लो आप। वो कलसुबाई है भाई, इसमें महाबलेश्वर में है। ठीक है, इसके बारे में हम डिटेल चित्र देखते हैं एक बार, आ जाओ। <clears throat> देखो दोस्तों एक बार है कि जब भी आप भूगोल पढ़ते हो तो भूगोल में चित्र देखो पहले। अब इसके अंदर मैं थोड़ी चीजें दर्शा देता हूं। इस पूरे पठार में क्या क्या है देखो। पूरे पठार में सर्वाधिक विस्तार किसका है? काली मिट्टी का। दक्कन के पठार के बारे में यदि आप देखोगे तो पूरे पठार में क्या मिलेगी आपको? काली मिट्टी। काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मिट्टी। रेगुर मिट्टी और क्या बोलते हैं? वर्टिसोल मिट्टी। क्या बोलते हैं? काली मिट्टी, रेगुर मिट्टी और वर्टिसोल मिट्टी पूरे प्रायद्वीपीय भारत के दक्कन के पठार में है। कौन सी मिट्टी है भाई? काली मिट्टी है भाई पूरे में, ध्यान से देखना है। एक बात और बता दूं क्या, पूरे दक्कन के पठार में 2000 मीटर की गहराई तक जाओगे ना आप तो काली मिट्टी मिलेगी। ये दक्कन का पठार काली मिट्टी से निर्मित है भाई। काली मिट्टी कहाँ से निकलती है? जब मैंने समझाया था आपको शुरुआत में कि पृथ्वी के अंदर जाओगे आप तो चट्टानें मिलेगी, और भी गहराई में जाओगे तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, चट्टान चट्टानें पिघल जाएगी, चट्टानों का पिघला हुआ रूप अंदर रहता है तो मेघमा कहलाता है, और वही मेघमा जब बाहर निकलता है तो क्या कहलाता है? वो लावा कहलाता है। और लावा से निर्मित जो होता है लावा से जो निर्मित होता है उसे क्या कहते हैं? लावा से, लावा जब बाहर निकलता है उसे मेघमा कहते हैं। लावा जब बाहर निकलता है उसे क्या कहते हैं भाई? मेघमा कहते हैं। <clears throat> लावा जब बाहर निकलता है क्या कहते हैं उसे? मेघमा कहते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आपको सबको पता है, मतलब पृथ्वी की संरचना ऐसे है, सबसे नीचे है वो सियाल, सीमा, निफे, तीन परतें होती है। आपको विश्व भूगोल पढ़ेंगे जब बताएंगे। ऊपरली परत है सियाल, सीमा और निफे, निकल फेरस। सबसे नीचे होता है निकल और फेरस, फिर सिलिकॉन, मैग्नीशियम, ऊपर होता है सिलिकॉन। मतलब ये पूरी चीजें, इसमें सबसे ज्यादा नीचे कौन होता है? आयरन होता है। फेरस किसे कहते हैं? फेरस, फेरस बोलते हैं आयरन को। तो पृथ्वी की भूगर्भिक आंतरिक संरचना में सबसे गहराई में होता है आयरन। आयरन में, काली मिट्टी में आयरन ही होता है सबसे ज्यादा। दाब पड़ेगा तो आयरन बाहर निकलेगा और लोहा से, लोहा और निकल से मिलकर एक मिट्टी बनती है, उसे बोलते हैं काली मिट्टी। तो आपको ध्यान रखना है और मोटा मोटा काली मिट्टी में कौन को, मतलब दक्कन के पठार में सर्वाधिक किस मिट्टी का विस्तार है, तो आपको ध्यान रखना है काली मिट्टी का विस्तार है। दोस्तों इसमें और मैं दो तीन बातें महत्वपूर्ण दर्शाता हूं। देखो, यहां से निकलती है एक नदी निकलती है, उसका नाम है गोदावरी नदी। एक पर्वत चोटी है त्र्यंबकेश्वर पर्वत चोटी। कौन सी पर्वत है ये? त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर कहाँ पड़ती है? महाराष्ट्र में एक जिला पड़ता है नासिक, नासिक में है त्र्यंबकेश्वर, नासिक में पड़ता है भाई ये ना। नासिक में त्र्यंबकेश्वर पर्वत चोटी है, यहां से नदी का उद्गम होता है, उस नदी का नाम है दामोदर नदी, सॉरी वो गोदावरी नदी। कौन सी नदी? गोदावरी नदी का नाम है गोदावरी नदी का नाम है गोदावरी नदी। ये महाराष्ट्र में है भाई, महाराष्ट्र के नासिक जिले में है। अब एक नदी और दिखाता हूं मैं, कृष्णा नदी। गोदावरी के नीचे कृष्णा नदी। कृष्णा नदी का उद्गम जिस पहाड़ी से होता है उस पहाड़ी का नाम है महाबलेश्वर की पहाड़ी। यहाँ पे एक पहाड़ी है भाई, उसका नाम है महाबलेश्वर की पहाड़ी। यहाँ लिख दूं मैं, इसका नाम है महाबलेश्वर की पहाड़ी। महाबलेश्वर। महाबलेश्वर से कौन सी नदी का उद्गम होता है? महाबलेश्वर से कृष्णा नदी का उद्गम होता है भाई। कौन सी नदी का उद्गम होता है? कृष्णा नदी का उद्गम होता है। आप दो, कृष्णा नदी कहां से निकलती है? महाबलेश्वर से निकलती है। नाम क्या है? कृष्णा नदी।
कृष्णा नदी। दोस्तों, गोदावरी नदी के बारे में एक छोटी सी कहानी सुनो आप। गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? त्र्यंबकेश्वर नासिक से होता है। अब नासिक किस मतलब नासिक कहाँ पड़ता है? ये महाराष्ट्र में पड़ता है। आप सबको पता है पूरे भारत में चार स्थान हैं जहाँ कुंभ का आयोजन किया जाता है। पूरे भारत में चार महत्वपूर्ण स्थान हैं जहाँ कुंभ का आयोजन किया जाता है। एक स्थान तो है अपना उज्जैन, दूसरा है प्रयागराज, तीसरा है हरिद्वार और चौथा है नासिक। चार स्थान कौन कौन से बताए मैंने? नासिक, उज्जैन, प्रयागराज और हरिद्वार। चार स्थान हैं यहाँ पे ज्योतिर्लिंग है और यहाँ महा उसका कुंभ का आयोजन किया जाता है। हर बारह वर्ष में एक बार कुंभ का आयोजन किया जाता है। प्यारे दोस्तों, आप सबको पता होना चाहिए कुंभ का आयोजन प्रत्येक कितने वर्ष बाद किया जाता है। कुंभ का आयोजन प्रत्येक प्रत्येक बारह वर्षों में एक बार किया जाता है। यदि एक बार यहाँ नासिक में हो गया कुंभ का आयोजन तो अगले बारह साल बाद उज्जैन में होगा। उज्जैन में आज हो गया कुंभ का आयोजन तो अगले बारह साल बाद प्रयागराज, देवप्रयाग, उत्तर प्रदेश में होगा। वहां कुंभ का आयोजन होने के बारह साल बाद हरिद्वार में होगा। हरिद्वार में कुंभ का आयोजन हो गया, उसके बाद वापस नासिक में होगा। ये क्रम चलता रहता है, ठीक है। तो कुंभ का आयोजन बताओ कितने वर्षों बाद होता है? प्रत्येक बारह वर्षों बाद, प्रत्येक बारह वर्षों बाद कुंभ का आयोजन होता है, तो इसलिए यह महत्वपूर्ण स्थान है। अब मैं आपको बता दूं, गंगा नदी है ना, गंगा नदी को पूरे भारत में हम क्या बोलते हैं? पूजनी बोलते हैं ना भाई। गंगा नदी एक पवित्र नदी है, पूरे भारत की पवित्र नदी गंगा नदी है। गंगा का उद्गम कहाँ से होता है? सतोपथ हिमनद से होता है ना भागीरथी का। तो हम कहते हैं गंगा नदी पूरे भारत की पवित्र नदी है। उसी प्रकार प्रायद्वीपीय भारत की सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र नदी कौन सी है? गोदावरी नदी है। जिस प्रकार पूरे भारत की, सुनो आराम से, जिस प्रकार पूरे भारत की पवित्रता और लंबाई के आधार पर गंगा की तुलना कर रहा हूं मैं, अगले पेज पे दिखाऊं एक बार। पवित्रता, पवित्रता व लंबाई, क्या कहा मैंने? पवित्रता व लंबाई। इधर है गंगा और इधर है गोदावरी, ठीक है। देखो दोस्तों, गोदावरी की लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। कितनी है? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। और इसकी लंबाई है पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, ठीक है। एक आंकड़ा और ध्यान से सुनना, सिंधु की लंबाई कितनी है? सिंधु, और एक है ब्रह्मपुत्र।
सिंधु की भी है भाई करीब उनतीस मतलब उनतीस सौ के आसपास है, इसकी भी अट्ठाईस सौ प्लस है है ना, अट्ठाईस सौ उनतीस सौ की लंबाई है। तो आप कहोगे कि सिंधु और ब्रह्मपुत्र की लंबाई ज़्यादा है, गंगा की लंबाई में ज़्यादा थोड़ी है, लेकिन इसमें से 1100 के आसपास तो बहती है भारत में और इसमें 900 के आसपास बहती है भारत में। तो बताओ 900 किलोमीटर बह रही है ब्रह्मपुत्र तो भारत में और सिंधु 1100 किलोमीटर भारत में बह रही है। तो गंगा 2525 है तो सबसे ज़्यादा भारत में प्रवाहित होने वाली, देखो पूर्णतः भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन है? गंगा नदी। उसी प्रकार प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गोदावरी नदी। पूरे भारत की, पूरे भारत की पवित्र नदी कौन सी है? पूरे भारत की पवित्र नदी है गंगा नदी। उसी प्रकार प्रायद्वीपीय भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की पवित्र नदी कौन सी है? गोदावरी। ये पवित्र क्यों हो गई? क्योंकि नासिक से उद्गम हो रहा है और नासिक में कुंभ का आयोजन होता है। उसी प्रकार ये पवित्र हो गई गोदावरी। तो गोदावरी नदी को हम क्या कह सकते हैं? गोदावरी को कह सकते हैं प्रायद्वीपीय भारत की गंगा। सही है ना? तो गोदावरी नदी को क्या बोलते हैं? गोदावरी को बोलते हैं प्रायद्वीपीय भारत की गंगा भी कहते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की गंगा। ठीक है? पूरे भारत में पूजनीय पवित्र नदी कौन सी है? गंगा। उसी प्रकार प्रायद्वीपीय भारत में पूजनीय और पवित्र नदी कौन सी हो जाएगी? गोदावरी। गंगा की लंबाई कितनी है? सबसे ज़्यादा है, 2525 किलोमीटर है। इसी प्रकार गोदावरी की लंबाई कितनी है? गोदावरी की लंबाई चौदह किलोमीटर है। प्रायद्वीपीय भारत में गोदावरी से लंबी नदी नहीं मिलेगी आपको। कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, मांडवी, जुआरी, ये सारी है ना, सबसे लंबी नदी है ये गोदावरी। चलो तो इसकी लंबाई लिख दूं यहाँ पे, इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर और कृष्णा नदी की लंबाई कितनी है? चौदह सौ एक किलोमीटर। ठीक है, लंबाई ज़्यादा कौन हुई? ज़्यादा लंबी हुई गोदावरी और गोदावरी से कम लंबी कृष्णा नदी। अब यहाँ पे एक वो है भाई, गुफा है, इस गुफा का नाम है अजंता एलोवेरा की गुफा। अजंता की पहाड़ियों पे क्या स्थित है दोस्तों? अजंता की पहाड़ियों पे अजंता की गुफा स्थित है। अजंता की गुफाएं स्थित है। कहाँ स्थित है अजंता की गुफाएं? अजंता की पहाड़ियों में ही है। अजंता की गुफाओं की विशेषता है, अजंता की गुफाओं की विशेषता है, ये है फ्रेस्को पद्धति पे निर्मित है। फ्रेस्को मतलब फ्रेस्को फास्टेड बोलते हैं इसको, मतलब फ्रेस्को किसे बोलते हैं? देखो आपको मैं समझा दूं, जैसे अपने मकान में प्लास्टर होता है, फ्रेश होता है, फिर छोटे बच्चे जाके उस पर चित्र बना देते हैं, चित्रकारी कर देते हैं। फ्रेस्को पद्धति पर आधारित है ये। ये किस पे है भाई? फ्रेस्को पद्धति पे आधारित है, फ्रेस्को पद्धति पे। ये फ्रेस्को पद्धति क्या होती है? देखो कोई भी फ्रेश दीवार है, है ना, उस फ्रेश दीवार पे बच्चों द्वारा आकृति बना देते हैं ना भाई, अपना नाम लिख देते हैं, मोर बना देते हैं, कभी कबूतर बना देते हैं, उसे बोलते हैं फ्रेस्को विधि। अजंता की गुफाएं कहाँ है? अजंता की पहाड़ी में है। और बताऊं मैं आपको, यहाँ की एक सबसे ऊंची पर्वत चोटी है हरिश्चंद्र में। हरिश्चंद्र में सबसे ऊंची पर्वत चोटी है भाई, उसका नाम है कलसुबाई, 1646 मीटर ऊंची है। उसका नाम क्या है? कलसुबाई। कलसुबाई की ऊंचाई कितनी है? 1646 मीटर है भाई, 1646 मीटर। तो आपको ध्यान रखना है, पूरे दक्कन के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो गई? कलसुबाई। कहां पड़ती है? हरिश्चंद्र की पहाड़ियों में पड़ती है। ये देखो हरिश्चंद्र की पहाड़ियों में पड़ रही है। और हरिश्चंद्र कहाँ है? ये महाराष्ट्र में है। ठीक है, आपसे पूछे गोदावरी का उद्गम कहाँ से होता है? त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ी से होता है। आपसे पूछे कृष्णा का उद्गम कहाँ से होता है? महाबलेश्वर की पहाड़ियों से होता है। और महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ महाराष्ट्र में हैं, त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियाँ भी महाराष्ट्र में हैं, कलसुबाई भी महाराष्ट्र में है। एक चीज आपने ध्यान दिया होगा, गौर किया होगा, ये महाराष्ट्र में है ना, महाराष्ट्र वाले लोग बाई नाम ज़्यादा रखते हैं भाई, जैसे कलसुबाई, ताराबाई, खतोबाई, खतरनाक बाई, अंडसंड बाई। ठीक है, मतलब बाई शब्द का सर्वाधिक प्रचलन है कहीं तो वो है महाराष्ट्र राज्य। तो बताओ पूरे दक्कन के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कलसुबाई है। ठीक है, अब यहाँ पे एक झील भी आती है दोस्तों, उस झील का नाम है क्रेटर झील। वो क्रेटर झील कहाँ पड़ती है? वो क्रेटर झील भी यहीं पड़ती है, दक्कन के पठार में। देखो क्रेटर झील यहाँ पे है, सतमाला और बालाघाट के बीच में है क्रेटर झील। सतमाला और बालाघाट के बीच में क्रेटर झील है भाई। दिखा दूं क्या? दिखा दो।
यह है क्रेटर झील। झील का नाम क्या हो गया इसका? इस झील का नाम है लोनार झील। कहाँ है भाई? लोनार झील है, लोनार झील। और ये लोनार झील कहाँ पड़ती है? ये लोनार झील महाराष्ट्र के बुलढाणा ज़िले में पड़ती है। कहाँ पड़ती है? महाराष्ट्र के बुलढाणा ज़िले में पड़ती है और यह क्रेटर द्वारा निर्मित है, ज्वालामुखी द्वारा निर्मित झील है। अब आप बताओगे ये ज्वालामुखी या क्रेटर क्या होता है? अरे, ज़मीन भूगर्भ में जब हलचल होती है तो देखो, पृथ्वी के अंदर आंतरिक संरचना में, चट्टानों में जब भूगर्भिक हलचल होती है, भूगर्भिक हलचल के कारण अंदर पिघला हुआ मेघमा जब बाहर निकलता है तो लावा बन जाता है और वो लावा बंद हो जाता है, उसे बोलते हैं मृत ज्वालामुखी। यदि लगातार लावा, देखो एक बात बता दूँ मैं आपको, यहाँ हो आप, जैसे ये क्या है, ज्वालामुखी है, ज्वालामुखी निकल रहा है ऐसे, ये क्या निकल रहा है, ज्वालामुखी, ये है ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी है। सक्रिय ज्वालामुखी मतलब है लगातार ज्वालामुखी निकलता है, उसे बोलते हैं सक्रिय ज्वालामुखी। भूमध्य सागर में ज्वालामुखी, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी, वो सक्रिय ज्वालामुखी है, लगातार ज्वालामुखी निकलता है, लावा निकलता है, उसे बोलते हैं सक्रिय ज्वालामुखी। तो जहाँ से लावा लगातार निकलता है, जहाँ से लावा लगातार निकलता है उसे बोलते हैं सक्रिय ज्वालामुखी। और जहाँ से हज़ार करोड़ों साल पहले लावा निकला था, पहले लावा निकला था लेकिन अभी वर्तमान में लावा बंद है, अभी वर्तमान में लावा बंद हो गया। पहले हज़ार करोड़ों साल पहले लावा निकलता था और अब लावा बंद हो गया। यहाँ जब मेघमा था, अंदर तो मेघमा था, यहाँ मेघमा आ गया और वो मेघमा निकलता हुआ बंद हो गया, फिर ये सूख गया। पुराने हज़ार दो साल पहले जहाँ कभी लावा निकलता और आज वो नहीं निकलता, उसे बोलते हैं मृत ज्वालामुखी। ये कौन सा ज्वालामुखी हो जाएगा? मृत ज्वालामुखी। मृत ज्वालामुखी। तो मृत ज्वालामुखी से लावा अभी नहीं निकल रहा है, ये मृत हो गया। के बाद लगातार हवा, बरसात, सर्दी, गर्मी के द्वारा ये टूटता रहता है और बरसात के अंदर यह पानी इकट्ठा हो जाता है। बरसात के समय यहाँ <coughs> वर्षा के समय यहाँ पानी इकट्ठा हो जाता है। ये क्या है? पानी। तो एक झील का निर्माण हो गया ना, इसे बोलते हैं क्रेटर झील। अपने राजस्थान में भी नक्की झील है, नक्की झील माउंट आबू सिरोही में, वो भी क्रेटर झील का उदाहरण है। पहले वहां ज्वालामुखी निकलता था, ज्वालामुखी निकलता निकलता फिर बाद में बंद हो गया। पहले सक्रिय ज्वालामुखी था, फिर बाद में बंद हो गया, अब वो मृत ज्वालामुखी है। पड़ा पड़ा था काफी समय, लावा निकला ही नहीं, तो बरसात आती गई और वहां पानी इकट्ठा होता गया, आज वहां पे झील बन गई। उस झील को हम क्या कहेंगे? उस झील को हम कहेंगे क्रेटर झील। क्या कहेंगे भाई? क्रेटर झील। राजस्थान में क्रेटर झील का उदाहरण है नक्की झील, माउंट आबू सिरोही में स्थित है। ठीक है, तो ये पल्ले पड़ गए आपके। मैंने बताया महाराष्ट्र के लोनार जिले में पड़ती है भाई, महाराष्ट्र के लोनार के बुल्ढाना जिले में पड़ती है, बुल्ढाना जिले में। बुल्ढाना जिला कहाँ है? ये महाराष्ट्र में ही है। और कोई महत्वपूर्ण बात, बालाघाट हो गया, अजंता की पहाड़ियाँ, सतमाला की पहाड़ियाँ, बालाघाट की पहाड़ियाँ, हरिश्चंद्र की पहाड़ियाँ। हरिश्चंद्र की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है कलसुबाई। ये हमने डिटेल से इसका चित्र बना लिया दोस्तों, और अब हमें पढ़ना है, इसके बारे में डिटेल लिखनी है। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं। जैसे हम लिख क्या रहे हैं, हम लिख रहे हैं दक्कन का पठार, दक्कन का पठार पढ़ रहे हैं। दक्कन के पठार की जो विशेषताएं हैं वो हम यहाँ लिख देते हैं। लिख दें क्या? आप सबको बता दिया मैंने, पूरे प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ा यदि कोई पठार है तो वो है दक्कन का पठार। तो आ जाओ, प्रायद्वीपीय, प्रायद्वीपीय भारत का, प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ा व विस्तृत, सबसे बड़ा व विस्तृत पठार, प्रायद्वीपीय भारत का सबसे बड़ा व विस्तृत पठार है। इस पठार का मुख्य विस्तार कहाँ है? यह पठार मुख्य रूप से महाराष्ट्र में फैला हुआ है। यह पठार मुख्य रूप से, यह पठार मुख्य रूप से कहाँ फैला हुआ है? महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र राज्य में, महाराष्ट्र राज्य में फैला है, महाराष्ट्र राज्य में फैला है, परंतु इसका विस्तार, इसका विस्तार गुजरात में भी है, गुजरात में है, मध्य प्रदेश में है, गुजरात में है, मध्य प्रदेश में है, गोवा में भी है और कर्नाटक में भी है। ठीक है ना, कर्नाटक में भी है और आंध्र प्रदेश में भी है। वह आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटक कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश तथा इसका विस्तार गुजरात, मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश में है। तथा आंध्र प्रदेश राज्यों में है। थोड़ा बहुत भाग तेलंगाना में भी आता है, पर ज़्यादा नहीं आता है। तो आपको ये ये मोटी मोटी ध्यान रखनी है। इस पठार में दो मुख्य नदियां प्रवाहित होती है। इस पठार से, इस पठार से, दक्कन के पठार से, तो लिखो इस पठार से दो महत्वपूर्ण या मुख्य नदियां, दो महत्वपूर्ण नदियां, इस पठार से दो महत्वपूर्ण नदियों का उद्गम होता है, उद्गम होता है, उद्गम होता है। इस पठार को, इस पठार में वो महत्वपूर्ण नदियां कौन कौन सी है? एक तो है गोदावरी, एक कौन सी है? एक तो है गोदावरी और दूसरी है कृष्णा। पठार में गोदा, गोदावरी व कृष्णा मुख्य नदियां हैं, मुख्य नदियां हैं। देखो इस दो मुख्य नदियों व इसकी सहायक नदियों के द्वारा लगातार कटाव किया जाता है, अपरदन किया जाता है, इरोजन किया जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप दक्कन के पठार में उत्तर से दक्षिण में चार पहाड़ियों का निर्माण होता है। क्या कहा मैंने? लिख दूं? जाओ। दक्कन के पठार में, दक्कन के पठार में गोदावरी व कृष्णा तथा की तथा इसकी सहायक नदियों तथा इसकी सहायक नदियों के द्वारा, सहायक नदियों के द्वारा लगातार लगातार कटाव, लगातार कटाव, कटाव को बोलते हैं अपरदन, अपर क्या बोलते हैं? अपरदन। और अपरदन को ही अंग्रेजी में बोलते हैं इरोजन। क्या बोलते हैं? इरोजन। इरोजन, इरोजन। क्या कहा? गोदावरी व कृष्णा नदियां और इसकी सहायक नदियों के द्वारा लगातार कटाव किया जाता है, ऊर्ध्वाधर कटाव किया जाता है। अब एक जगह से नदी रोज बह रही है, रोज बह रही है, तो कटाव तो होगा ही, और जो ऊपर पठार है वो पठार ऊंचा बन जाएगा और नदी घाटी गहरी हो जाएगी। तो नदियों के द्वारा लगातार कटाव अपरदन के द्वारा यहाँ उत्तर से दक्षिण दिशा में, उत्तर से दक्षिण दिशा में चार पहाड़ियों का, चार पहाड़ियों का निर्माण होता है। चार पहाड़ियों का, चार पहाड़ियों का निर्माण होता है। वो चार पहाड़ियां कौन कौन सी है? पहली है अजंता, दूसरी है सतमाला, तीसरी है बालाघाट, बालाघाट और चौथी क्या है? बालाघाट और चौथी है हरिश्चंद्र। तो आपसे पूछे दक्कन के पठार में स्थित चार पहाड़ियां कौन कौन सी है? अजंता, सतमाला, बालाघाट और हरिश्चंद्र, चार महत्वपूर्ण पहाड़ियां हैं। अब लिखो इसके नीचे आप, अजंता की पहाड़ियों में, अजंता की पहाड़ियों में स्थित महाराष्ट्र राज्य में, लिखो महाराष्ट्र राज्य में, महाराष्ट्र राज्य में, महाराष्ट्र राज्य में स्थित, महाराष्ट्र राज्य में स्थित अजंता की पहाड़ियों, अजंता की पहाड़ियों में ही अजंता एलोवेरा की गुफाएं स्थित है। क्या है? पहाड़ियों में ही अजंता एलोवेरा की, अजंता एलोवेरा की गुफाएं या आकृतियां, अजंता एलोवेरा की गुफाएं लिख दो आप तो, गुफाएं स्थित है। कहाँ है? आपसे पूछे बताओ अजंता की गुफाएं कहाँ है? तो अजंता की गुफाएं हैं महाराष्ट्र राज्य में। कहाँ है भाई अजंता की गुफाएं? महाराष्ट्र में। अजंता ही रखो आप तो बस, अजंता। बताओ अजंता की गुफाएं कहाँ है? अजंता की पहाड़ियां महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद लिखना है अपने को सतमाला, इसी के नीचे सतमाला पर्वत श्रेणी स्थित है। अजंता के नीचे कौन सी है? इसी के दक्षिण में, सतमाला पर्वत श्रृंखला स्थित है। सतमाला पर्वत श्रृंखला स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे लिखो, नेक्स्ट पेज पे लिखोगे अजंता हो गई, सतमाला हो गई। अब लिखो बालाघाट। बालाघाट, बालाघाट पर्वत श्रृंखला के दक्षिण में, दक्षिण में क्या है भाई? के दक्षिण में हरित हरिश्चंद्र पर्वत श्रृंखला है, हरिश्चंद्र पर्वत श्रृंखला है, श्रृंखला स्थित है। अब आप लिखोगे हरिश्चंद्र पर्वत श्रृंखला या हरिश्चंद्र की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कलसुबाई है। उसकी ऊंचाई कितनी है? सोलह सौ छियालीस मीटर ऊंची है। लिखो हरिश्चंद्र की पहाड़ियों, हरिश्चंद्र की पहाड़ियों में स्थित सबसे ऊंची, सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची पर्वत चोटी है कलसुबाई। कौन सी बाई? कलसुबाई। कलसुबाई की ऊंचाई कितनी है? कलसुबाई की ऊंचाई है सोलह सौ छियालीस मीटर, सोलह सौ छियालीस मीटर। सही है ना? अब आप लिखोगे पूरे दक्कन के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? आ जाओ, पूरे दक्कन के पठार की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? वो कलसुबाई है भाई। कौन सी बाई? कलसुबाई। पूरे सर्वोच्च पर्वत की चोटी है कलसुबाई है, चोटी है कलसुबाई। लिख दो कलसुबाई सोलह सौ छियालीस मीटर। और कहाँ पड़ती है? ये महाराष्ट्र में ही पड़ती है भाई, ध्यान रखना, महाराष्ट्र में ही पड़ती है। और एक लोनार झील के बारे में और लिख लेते हैं। लोनार झील सतमाला व बालाघाट श्रेणियों के बीच में है लोनार झील। लोनार झील के बारे में कहावत प्रचलित है, रंग बदलने वाली झील।
कौन सी झील? लोनार झील। गुलाबी रंग की झील कभी नीली हो जाती है, कभी गुलाबी हो जाती है, कभी लाल हो जाती है, कभी धोली हो जाती है, कभी पीली हो जाती है। प्यारे दोस्तों, प्यारे विद्वानों, खतरनाक साथियों, आप सबको पता होना चाहिए पूरे भारत में रंग बदलने वाली झील कौन सी है? लोनार झील। की कहानी क्या है? ये रंग क्यों बदलती है? प्यारे मित्रों, ये रंग इसलिए बदलती है क्योंकि इसके अंदर रंग बिरंगे शैवाल पाए जाते हैं। क्या कहा मैंने? रंग बिरंगे शैवाल पाए जाते हैं। तो यदि शैवालों की मात्रा में, मतलब नीले रंग के शैवालों की मात्रा बढ़ जाती है तो रंग, इस झील का रंग नीला हो जाता है। गुलाबी रंग के शैवालों की संख्या बढ़ जाती है तो इस झील का रंग गुलाबी हो जाता है। सेम जिसी प्रकार कोई स्विमिंग पूल होता है, स्विमिंग पूल में पानी तो सफ़ेद पारदर्शी होता है भाई, स्विमिंग पूल में पानी सफ़ेद पारदर्शी होता है, है ना भाई, कोई रंग नहीं होता उसका। तो यदि स्विमिंग पूल के अंदर आपने ग्रीन कलर की टाइलें बिछा रखी है, स्विमिंग पूल है उसमें आपने ग्रीन कलर की टाइलें नीचे बिछा दी बिछा दी है ना, तो स्विमिंग पूल का रंग कैसा दिखेगा आपको? ग्रीन दिखेगा। यदि उसी स्विमिंग पूल में यदि आपकी टाइलें है गुलाबी, तो वही स्विमिंग पूल आपको गुलाबी दिखेगा। सेम <clears throat> उसी की तर्ज पे लोनार झील बुल्ढाना जिले महाराष्ट्र में पड़ती है, उसके अंदर अनगिनत छोटे बड़े शैवाल पाए जाते हैं। उस शैवालों की संख्या, मतलब जिस रंग के शैवालों की संख्या बढ़ जाती है, लोनार झील का रंग भी सेम उसी प्रकार का हो जाता है। एक झील सिक्किम में भी पड़ती है, उस झील को मैं आगे पढ़ूंगा जब अपना टॉपिक आएगा ना भारत की प्रमुख झील है, तो एक सिक्किम में झील है, वो भी रंग बदलने के लिए काफी प्रसिद्ध है। ठीक है, अभी हम लिखते हैं लोनार झील के बारे में। आ जाओ, अब क्या लिखना है अपने को? लोनार झील है ना, आ जाओ भाई, हेडिंग लगाओ अपनी, लोनार झील। लोनार झील। प्यारे दोस्तों, लोनार झील कहाँ है? ये वर्तमान में महाराष्ट्र जिले के बुल्ढाना जिले में स्थित है। लिख लो, आ जाओ। लोनार झील, लोनार झील वर्तमान में कहाँ पड़ती है? वर्तमान में महाराष्ट्र राज्य में पड़ती है। वर्तमान में महाराष्ट्र राज्य के, महाराष्ट्र राज्य के जिला कौन सा? बुल्ढाना जिला। बुल्ढाना जिला, बुल्ढाना जिले में, बुल्ढाना जिले में स्थित है।
बुल्ढाना ज़िले में स्थित है। यह कैसी झील है? यह क्रेटर झील है। क्रेटर मतलब पहले ज्वालामुखी निकला, फिर वो सूख गया, वहाँ पानी भर गया और वही झील बन गई। तो हम क्या कहेंगे? लोनार झील एक क्रेटर झील का उदाहरण माना जाता है। लोनार झील एक क्रेटर झील है। लोनार झील क्या है? क्रेटर झील है। यह झील भारत में रंग बदलने वाली झीलों में महत्वपूर्ण है। तो आपसे पूछे, बताओ भारत की कौन सी झील है जो रंग बदलती है? है ना भाई? यह झील रंग बदलने के लिए प्रसिद्ध है। यह झील भारत में रंग बदलने वाली झील कहलाती है। रंग बदलने वाली झील कहलाती है। रंग बदलने वाली झील कहलाती है। अब आपको बता दिया मैंने, रंग क्यों बदलती है भाई? अरे लोनार झील रंग क्यों बदलती है? क्योंकि इसके अंदर अनगिनत अनेक रंग के छोटे बड़े सेवाल, जिसे कवक बोलते हैं, है ना साइंस में। क्योंकि लिखो, क्योंकि इस झील में, क्योंकि इस झील में छोटे बड़े छोटे बड़े अनगिनत अनगिनत और रंग बिरंगे रंग बिरंगे क्या पाए जाते हैं रे? सेवाल पाए जाते हैं। रंग बिरंगे सेवाल पाए जाते हैं। <clears throat> रंग बिरंगे सेवाल पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। जिस रंग के सेवालों की संख्या बढ़ जाती है, इस झील का रंग भी सेम उसी प्रकार का हो जाता है। ठीक है, तो हमने लोनार झील के बारे में पढ़ लिया। अब क्या बचा है इसके अंदर? दक्कन के पठार में अजंता की गुफाएं पढ़ ली, लोनार झील पढ़ लिया, त्र्यंबकेश्वर पढ़ लिया, महाबलेश्वर पढ़ लिया, और अपना इसी के साथ दक्कन का पठार पूरा हो गया। तो दक्कन के पठार में हमने आज क्या क्या पढ़ा वापस बताओ। दक्कन के पठार में हमने चार पहाड़ियाँ पढ़ी है। कौन कौन सी? अजंता की पहाड़ियाँ, सतमाला की पहाड़ियाँ, बालाघाट की पहाड़ियाँ, हरिश्चंद्र की पहाड़ियाँ। कितने राज्यों में विस्तार है? इतने राज्यों में। सब हमने डिटेल से चर्चा की है। दोस्तों पहले हमने चित्र बनाया, उसके बाद इसकी डिटेल लिखी है। तो इसके बाद हम अगली क्लास में दूसरा पठार, दूसरा पर्वत देखेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही, और मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।